पूरवी दिल्ली के मंडावली इलाके में डाइपर फैकने से मना करने से नाराज युवक ने एक शक्स पर चापड से हमला कर दिया इस हमले में शक्स गंभीर रूप से घायल हुआ है जिसे कल्यान पुरी इलाके के लाल बहादु शास्त्री अस्पताल ले जाया गया जहां उसकी हालत गंभीर बनी हुई है हालत गंभीर देखते हुए डॉक्टरों ने उसे जीटीबी अस्पताल रेफर कर दिया है पुलिस ने हत्या के परियास का मुकदमत दर्श कर मामले की जाच शुरू कर दी है घायल की पहचान नकुल के तोर पर हुई है वह मंडावली इलाके में परिवार के साथ रहता है नकुल मंडावली इलाके में जिस बिल्डिंग में रहता है इस बिल्डिंग में नीरच नाम का युग भी परिवार के साथ रहता है तो उस प्रोलम से बारबाब जगरा होता है लेकिन यह मानते नहीं है बारबाब जीने पर रखते हैं उसके बाद में आज परसो जगरा हुआ तो पुलिस रिपोर्ट इनों का नहीं लिखा समझादा खोड़ दिये उसका मन बर गया बरने के बाद में क्या हुआ आज सुबह जाय रहे तो नकुल के परीजनों का आरोप है कि निरज अपने बच्चो का गंदा डाइबर सीडियों पर लख देता था जिस से आने जाने वाले लोगों को दिक्कत होती थी और सीडियों पर बद्वू हो जाती थी इस बात की शिकायत जब भी की जाती नीरज जगड़ा करने लगता दो दिन पहले जब नकुल ने सीडियों पर डाइपर फैकने की शिकायत नीरस से की तो वह भड़ाग उठा और जगड़ा करने लगा मामला थाने तक पहुचा लेकिन दोनों पक्षों के बीच कंप्रमाइज हो गिया आरोप है कि सोमा सुभे एक बार फिर नकुल ने सीडियों पर डाइपर रखा पाया और शिकायर नीरस से की लेकिन नीरस भड़ाग उठा और नकुल के सर पर चापड से वार कर दिया हमारे रात कहीं से आए थे बाहर से ऐसे पढ़ाय समान सब सुभे ऊपना नाते दो दे साथ वो साथ आप अपड़े तक अपने निकल जाते है नातुकि किसी से कोई लेना देना नहीं है सर हम अंदर अपना सो रहे थे अब आपस में चलो किसने क्या बोला पहले हम नहीं सु पुलाइस निकला वैसे वार निकला है जासे उसने अतक हो गई आद्मी को पकड़ू कि उन्हें समझाओं गाली को दिए तुम्हें हमत कैसे तुम्हें थर्वाजें से वह तो भी आवार कर दिया तो पूरी सर्पटी उसको भी नहीं आए हैं तो हम तो देखने भी नहीं थाने गए फिर हम दो तीन जने ना कुछ पूछा नहीं क्या है तुम्हारी गलती है तुमने ऐसे जब यहां क्या करते होंगे तो अगर अपने पर जान पर पड़ेगा तो इंसान बोलेगा ही ना सूचना मिलते ही पुलिस की टीम मोखे पर पहुची पीडित परिवार की शिकायत पर हत्या के परियास का मुकदमा दर्च कर मामले की जाच शुरू कर दी गई है नवदर टाइम्स के लिए वाजदली के साथ सुरेंदर सिंग की रिपोर्ट